HDFC Tata Neu credit card जिसका चार्जेस सिर्फ और सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपये ज्वाइनिंग चार्जेस और एनुअल चार्जेस है। तो अगर आपको एचडीएफसी बैंक का tata neu plus credit card चाहिए तो आपको एनुअल या फिर ज्वाइनिंग चार्जेस चार सौ निन्यानवे रुपये आप पे करके आप इस credit card को अप्लाई कर सकते हैं। बाकी और कैशबैक बेनिफिट क्या है, कैसे आप रिवॉर्ड को रिडीम कर सकते हैं, कैसे कैसे कैशबैक मिलता है, सब कुछ इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं कैशबैक की बात करूँ तो यहाँ पे आपको टू परसेंट का कैशबैक मिलता है न्यू कॉइन। अब एक न्यू कॉइन का बराबर होता है एक रुपीस, ठीक है। तो ये यहाँ पे दो परसेंट का बैक आपको किस में मिलेगा, नॉन ईएमआई स्पेंड पे ऑन टाटा न्यू एंड उसके पार्टनर ब्रांड पे। मतलब कि आप जो भी इसका पार्टनर ब्रांड है, अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कौन-कौन सा इसका पार्टनर ब्रांड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो टाटा न्यू कॉइन का जो पार्टनर ब्रांड है वो ये है। ब्रांड आप यहाँ पे देख सकते हैं Tata one M G, Big Basket, Croma, Air India Express, Tata Cliq, west side, तो यहाँ पे Tata Play, Cult, Tata Pay, Air India, तो ये जितने भी है वो जो है टाटा का ब्रांड है। तो इनमें अगर आप स्पेंड करते हैं टाटा न्यू credit card से तो इसमें आपको दो परसेंट का मिलेगा कैशबैक न्यू कॉइन। लेकिन शर्त ये है कि इनमें से अगर आप कुछ भी ईएमआई के थ्रू अगर आप ऑर्डर करते हैं या फिर ईएमआई करवाते हैं तो उसमें आपको जो दो परसेंट का न्यू कॉइन है वो आपको नहीं मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे है वन परसेंट का cashback new coin on non Tata brand, मतलब कि साथ ही साथ यहाँ पे एनी मर्चेंट ईएमआई स्पेंड। अब कोई भी मर्चेंट जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजोन, ये भी मर्चेंट है, तो इसमें अगर आप स्पेंड करते हैं तो आपको इसमें डायरेक्टली एक परसेंट का कैशबैक मिलेगा। कैशबैक मतलब न्यू कॉइन मिलेंगे जो कि टाटा के ब्रांड नहीं भी होंगे तो उसमें भी मिल जाएंगे। जैसे कि कहीं पे अगर आप ऑनलाइन स्पेंड करते हैं कोई भी फ्लिपकार्ट या फिर अमेजोन पे, तो वहाँ पे भी आपको एक परसेंट का कैशबैक मिल जाएगा। अच्छी बात यह है कि अगर आप ईएमआई के थ्रू भी अगर आप स्पेंड करते हैं, ईएमआई भी करवाते हैं, तो वहाँ पे भी आपको एक परसेंट का जो है न्यू कॉइन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे है one percent cashback new coin on UPI spend. सबसे अच्छी बात यह है कि ये जो एचडीएफसी बैंक का tata neu plus credit card है वो आपको यूपीआई स्पेंड करने पे भी आपको कैशबैक दे रही है, जो कि पूरे एक परसेंट का है। तो यहाँ पे आप मैक्सिमम जो है पाँच सौ रुपये, पाँच सौ न्यू कॉइन्स यहाँ पे कमा सकते हैं। पाँच सौ न्यू कॉइन्स का मतलब पाँच सौ रुपये पर कैलेंडर, मतलब पूरे तीस दिन में। तो यहाँ पे अगर आपके पास एक अच्छा ऑप्शन ये मिल जाता है कि अगर आप अगर इस एचडीएफसी बैंक का tata neu plus credit card को यूपीआई के थ्रू भी स्पेंड करते हैं तो भी आपको एक प्रतिशत का कैशबैक मिल जाएगा और मैक्सिमम आपको पाँच सौ रुपये तक कैशबैक हर मंथ मिल सकता है। Welcome benefit की बात करें तो welcome benefit ये है कि आपको फर्स्ट में चार सौ निन्यानवे न्यू कॉइन मिल जाएगा और इसका चार्जेस भी चार सौ निन्यानवे रुपये है। तो मतलब कि फर्स्ट ईयर आपको जो चार्जेस देने होंगे वो आपको नहीं देने पड़ेंगे, वो आपको इस tata neu coin के थ्रू आप रिडीम कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा बेनिफिट इसमें आपको देखने को मिल जाता है। बाकी अगर बात करें कि न्यू कॉइन को आप रिडीमशन मतलब रिडीम और वैलिडिटी इसका कितना दिन है, कब आप रिडीम कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, तो मैं आपको बता देता हूं कि इसके जो भी ब्रांड है उसमें आप खर्च कर सकते हैं, जैसे Air India Express, Big Basket, Croma, West Side, Tata Cliq और इस तरह का टाटा एमजी, टाइटन, तनिष्क, तो जितने भी ब्रांड है इसमें आप कुछ भी खरीदारी कर सकते हैं। या फिर जो टाटा पे है उसके थ्रू भी आप पेमेंट कर सकते हैं, जो कि ईजिली यहाँ पे आपको जो भी आपका न्यू कॉइन रहेगा वो आपके जो कैशबैक में बदल जाएगा और आपके अकाउंट में जो भी पैसा होगा वो क्रेडिट हो जाएगा। एक्सपायरी की बात करें तो दोस्तों, तो यहाँ पे जो एक्सपायरी है न्यू कॉइन वैलिडिटी जो यहाँ पे देख सकते हैं एक्सपायरी 365 डेज, मतलब पूरे साल भर का आपको एक्सपायरी मिल जाता है। तो अगर आप एक साल भी अगर आप रिडीम नहीं करते हैं, मतलब कि एक साल के पहले आपको रिडीम कर लेना है, बट तीन सौ पैंसठ डेज का यहाँ पे वैलिडिटी आपको मिल जाता है। इससे पहले पहले अगर आप रिडीम नहीं करेंगे तो सारा जो है यहाँ पे एक्सपायर हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। तो ये मैंने आपको सारी चीज़ें बता दिया है। अप्लाई करने का प्रोसेस क्या होने वाला है, तो अप्लाई करने का जो प्रोसेस है बहुत ही सिंपल है। चेक एलिजिबिलिटी आपको दिख रहा है, अगर आप एलिजिबल होंगे तो डेफिनेटली इसका आगे के लिए प्रोसेस आप कर सकते हैं। फीस एंड चार्जेस मैंने आपको बता दिया है कि अगर tata neu plus credit card अगर आप लेते हैं तो उसका जो चार्जेस है वो है चार सौ निन्यानवे रुपये। तो आपको ज्वाइनिंग फीस चार सौ निन्यानवे रुपये देना पड़ेगा, प्लस में एनुअल फीस चार सौ निन्यानवे रुपये देना पड़ेगा। जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको चार सौ निन्यानवे रुपये लगेंगे, जो कि आपके स्टेटमेंट के साथ इंक्लूड होके जब आप बिल पेमेंट करेंगे तो उसमें आपका आएगा। और जो, जो एनुअल फीस है वो पूरे एक साल यूज़ करेंगे तो वो आपको स्टेटमेंट पे फिर यूज़ होके मतलब इंक्लूड होके चार सौ निन्यानवे रुपये पे करने पड़ेंगे। तो I hope कि आपको सारे जानकारी मैंने आपको दे दी है tata neu plus credit card से रिलेटेड। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा। अगर कुछ छूट गया होगा या फिर कुछ और चीज़ें इंक्लूड करना है तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर सजेस्ट करिएगा। बाकी मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।